हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल BTEUP Study Point में स्वागत है। जैसा कि दोस्त आप सभी लोगों को पता होगा, आपकी क्लासेस मैंने बोला था दोस्त एक से दो दिन में स्टार्ट हो जाएगी। आज से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो गई है। फर्स्ट आपका जो सब्जेक्ट यहाँ पे स्टार्ट हुआ है Physics, जो कि लेसन है मापन मेजरमेंट, फर्स्ट चैप्टर आपका है। इससे रिलेटेड दोस्त मैं आज आपको बहुत से इंपॉर्टेंट टॉपिक बताऊंगा, उसके बाद वन लाइनर क्वेश्चन बताऊंगा, फिर उसके बाद एमसीक्यू यानी कि ऑप्शनल आपको क्वेश्चन यहाँ पे बताऊंगा, ताकि आपका सारा डाउट एक एक करके दोस्त क्लियर हो सके। आज का जो क्लासेस है वो आपका मापन मेजरमेंट से रिलेटेड जो आपके डिफिनीशन है, कुछ जो आपकी जानकारियां हैं, जैसे कि अगर बात करें कि मापन होता क्या है, तो मापन के बारे में दोस्त हम यहाँ पे बात करेंगे, और मापन ये कितने टाइप का होता है, यानी कि इसके अंतर्गत आपको क्या-क्या पढ़ने हैं, तो सारी चीज़ें दोस्त हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ताकि आने वाली हर एक वीडियो का इंफॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। ये बायोलॉजी स्टूडेंट के लिए है और ग्रुप ए के स्टूडेंट के लिए है, जो भी entrance exam 2021 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए है दोस्त, ठीक है। तो न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग जो भी आपका मेजरमेंट यानी कि मापन में जो भी आपके टॉपिक पढ़ने हैं जिसमें से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो उन सभी को सबसे पहले आपको कवर करना है। तो सबसे पहले दोस्त यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, मापन जो कि आपका मेजरमेंट, मेजरमेंट होता क्या है, किसी भौतिक राशि को मापने के लिए एक मानक मात्रक की आवश्यकता होती है, जो कि क्या कहलाती है, मापन कहलाती है, मेजरमेंट कहलाती है। इसको दोस्तों दो भागों में बांटा गया है। जो आपका मापन है इसको दो भागों में बांटा गया है। एक हो गया आपका आंकिक मान, क्या हो गया दोस्त, आंकिक मान हो गया एक। सेकंड क्या हो गया, ये सेकंड आपका मात्रक हो गया। क्या हो गया दोस्त, मात्रक हो गया। आंकिक मान को हम बोलते हैं न्यूमेरिकल वैल्यू। क्या बोलते हैं दोस्त, न्यूमेरिकल वैल्यू, ठीक है। और मात्रक को क्या बोलते हैं, यूनिट, ठीक है। इसको दोस्त टू टाइप, ठीक है, टू टाइप में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है आपका क्या है, न्यूमेरिकल वैल्यू, सेकंड है आपका यूनिट्स। जो मैं चीज़ें बता रहा हूं दोस्त उसको आप लोग एक कॉपी पे नोट डाउन करते हुए ही चलिएगा। मैंने आपको पहले भी बताया था और अभी भी बता रहा हूं, सारी चीज़ें आप नोट डाउन करते हुए चलिएगा। जो भी चीज़ें मैं आपको बोल रहा हूं वो सारी चीज़ आप नोट डाउन जरूर करिएगा। एक कॉपी बना लीजिए दोस्त Physics, केमिस्ट्री और बायोलॉजी की। जितनी चीज़ें मैं दोस्त बताऊं आप सब लोग वहां पे नोट डाउन करते हुए चलिएगा। इसके बाद वन लाइनर जो क्वेश्चन होंगे वेरी इंपॉर्टेंट, उसको आप सीरियल वाइज जैसे मैं बताऊंगा वैसे ही आपको नोट करने हैं। और ध्यान रखिएगा दोस्त, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, यानी कि मापन जो मैं आज आपको पढ़ा रहा हूं इसका पीडीएफ चाहिए, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। जुड़ने के लिए दोस्त आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जैसे ही दोस्त आप डिस्क्रिप्शन खोलेंगे वहां पे आपको लिंक मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप हमारे डायरेक्ट टेलीग्राम टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएंगे। ठीक है, अब दोस्त हम यहाँ पे बात कर लेते हैं न्यूमेरिकल वैल्यू होता क्या है। ठीक है, न्यूमेरिकल वैल्यू जो कि उस राशि के परिमाण को प्रदर्शित करता है और यह बताता है कि उस राशि में उसका मात्रक कितनी बार है। जैसे अगर एग्जाम्पल की बात करें तो आपको पता होगा क्षेत्रफल का जो मात्रक होता है वो क्या होता है, मीटर स्क्वायर। ठीक है, तो ये यहाँ जो मीटर स्क्वायर जो है वो कितना है, ये यही आपका न्यूमेरिकल वैल्यू है। क्या है दोस्त, यही आपका न्यूमेरिकल वैल्यू है। अगर हम दोस्त यहाँ बात करें यूनिट की, कि यूनिट क्या होता है, तो जिसमें कि भौतिक राशियां मापी जाती हैं वो आपका यूनिट कहलाता है। ठीक है, जिसमें भौतिक राशियां मापी जाती हैं वो आपका क्या कहलाता है, मात्रक कहलाता है। अब दोस्त हम यहाँ पे बात कर लेते हैं मात्रक क्या होता है और राशियां। ठीक है, तो हम नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है क्वांटिटीज एंड यूनिट। क्या है दोस्त, क्वांटिटीज एंड यूनिट। ठीक है, नेक्स्ट है राशियां तथा मात्रक। ठीक है, इसमें हम दोस्त मूल राशियां बात करेंगे, मूल मात्रक की बात करेंगे। ये आपके थ्री टाइप के होते हैं। जो आपकी राशियां होती हैं कितनी होती हैं, तीन होती हैं। कौन कौन से होती हैं, पहला होती है मूल राशियां या जिसे हम मूल मात्रक। ठीक है, मूल राशियां या मूल मात्रक। सेकंड है आपका पूरक राशियां या पूरक मात्रक। थर्ड है आपका व्युत्पन्न राशि या व्युत्पन्न मात्रक। इंग्लिश में बोलते हैं दोस्त यहाँ पे मूल राशियां को बोलते हैं फंडामेंटल क्वांटिटीज। सेकंड आपका पूरक राशियां जो है वो आपका है सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज। थर्ड है आपका व्युत्पन्न राशि यानी कि डेरिवेट क्वांटिटीज। ठीक है, ये आपकी तीन मूल राशियां होती हैं। अब इन मूल राशियों के बारे में जानते हैं, मूल राशियां कौन-कौन सी होती हैं ये मैं अभी आपको आगे बताऊंगा, और उसके मात्रक कौन-कौन से होते हैं, यानी कि मूल, हर एक मूल राशि की मूल मात्रक होती है और मूल मात्रक को किससे प्रदर्शित करते हैं ये भी मैं, मैं दोस्त अभी इस टॉपिक में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले एक चीज यहां पे सुनिएगा, जो आपकी राशियां होती हैं, यानी कि राशियां कितनी, थ्री टाइप, ठीक है। पहला कौन सा, वो आपकी मूल राशियां, ठीक है, मूल राशि। दूसरा कौन सा हो गया दोस्त आपका यहाँ पे, पहला तो आपका मूल राशि हो गया, दूसरा आपका हो गया पूरक राशि। क्या हो गया दोस्त यहाँ पे, पूरक राशि। और थर्ड जो हो गया वो आपका क्या हो गया, व्युत्पन्न राशि। क्या हो गया दोस्त, व्युत्पन्न राशि, ठीक है। ये आपका तीन हो गया। फर्स्ट है आपका फंडामेंटल क्वांटिटीज, सेकंड है आपका सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज और थर्ड है आपका डेरिवेट क्वांटिटीज, ठीक है। तीन आपके राशि हो गए। अब इन राशि का आप लोग डिफिनीशन लिख लीजिए। फर्स्ट है आपका मूल राशि की यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है, फंडामेंटल क्वांटिटीज की यहाँ पे बात करते हैं, मूल राशि की बात करते हैं। यहाँ पे मूल राशि की बात करते हैं तो मूल राशि वे भौतिक राशि जो एक दूसरे से स्वतंत्र होती है, वे आपका क्या होता है, मूल राशि कहलाती है, ठीक है। एक दूसरे से क्या होता है, स्वतंत्र होती है, वो आपका मूल राशि कहलाता है। अगर हम बात करें दोस्त यहाँ पे सेकंड पूरक राशि यानी सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज की बात करें तो दूसरा दोस्त जो है आपका वो है आपका पूरक राशि, पूरक राशि। अब दोस्त पूरक राशि के बारे में जान लेते हैं। तो पूरक राशि क्या है, वे राशि जिसके मात्रक तो होते हैं परंतु विमा नहीं होती, वो आपकी पूरक राशि कहलाती है। ध्यान दीजिएगा, मैंने आपको एग्जाम्पल में नहीं बताया कि जो आपका यहाँ पे फर्स्ट में एग्जाम्पल मूल राशि, ठीक है, मूल राशि, ठीक है, मूल राशियां मैंने आपको क्या बताया कि वे भौतिक राशि जो कि एक दूसरे से स्वतंत्र होती हैं वो आपकी मूल राशियां कहलाती हैं। अब ध्यान दीजिएगा मूल राशि होती कितनी है, तो मूल राशि आपकी कितनी होती है, टोटल आपके सेवेंथ होते हैं। आप लोग नोट डाउन कर लीजिए कि मूल राशि जो होती है वो आपकी सेवन होती हैं। कौन कौन सी होती हैं, फर्स्ट आपकी लंबाई, फर्स्ट क्या है आपका लंबाई है, दूसरा क्या है द्रव्यमान है, मास है दूसरा, थर्ड है क्या आपका टाइम यानी कि समय आपका थर्ड है, और फोर्थ क्या है आपका यहाँ पे विद्युत धारा, क्या है दोस्त विद्युत धारा, ये आपका फोर्थ है। अगर फिफ्थ की बात करें, फिफ्थ आपका है ताप, ठीक है। इस पांचों को आप नोट करिए। और नेक्स्ट आपका सिक्स नंबर है वो है आपका ज्योति तीव्रता, क्या है दोस्त ज्योति तीव्रता, ये आपका छठवां है। और सातवां है आपका पदार्थ की मात्रा, ठीक है, पदार्थ की मात्रा। जो चीज़ें दोस्त मैं आपको बोल रहा हूँ वो चीज़ें आप नोट करते हुए चलेंगे तो ज़्यादा बेस्ट होगा। आप बाद के लिए यहाँ पे आपके लिए बेस्ट होगा, आप बाद में रिवीजन आप अपने से कर सकते हैं। जो भी मैं चीज़ें आपको बता रहा हूँ ये सारी चीज़ें आपको अगर आपके पास बुक्स हैं तो बुक्स में भी आप देख सकते हैं, अन्यथा दोस्त आप इसको एक जगह नोट डाउन करिए और आपको इसी के अकॉर्डिंग आपको पढ़ने हैं। अभी दोस्त मैं आपको बुक से अलग एक्स्ट्रा चीज़ें भी बताऊंगा, तो उसको आप ज़रूर नोट डाउन करिएगा ताकि वो आपको एंट्रेंस एग्जाम के टाइम बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। तो ये दोस्त आपके साथ हो गए मूल राशियां, और हर मूल राशियों का क्या होता है, एक मूल मात्रक होता है। जैसे अगर बात करें लंबाई का मूल मात्रक, तो ये आपका क्या होता है, मीटर होता है। अगर हम दोस्त मूल मात्रक की बात करें कि मूल मात्रक कहते किसे हैं, तो मूल राशियों को व्यक्त करने के लिए जो हम मात्रक प्रयोग करते हैं उसे हम मूल मात्रक कहते हैं। जैसे लंबाई के लिए क्या प्रयोग करते हैं, मीटर, ठीक है, तो वो क्या है आपका मूल मात्रक है, ठीक है। किसे प्रयोग करने के लिए, जो कि मैंने मूल राशियों को व्यक्त करने के लिए प्रयोग किया, कौन सा मात्रक प्रयोग किया, मीटर, तो वो आपका क्या कहलाएगा, मूल मात्रक कहलाएगा, ठीक है। आशा करते हैं सभी स्टूडेंट को जो भी चीज़ें मैं यहाँ पे बता रहा हूँ वो चीज़ें आपको बिल्कुल ही क्लियर यहाँ पे समझ में आ रहा है। आप लोग एक कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा, जय हिंद करके कमेंट करिएगा अगर दोस्त आपका हमारा पढ़ाया हुआ आपको समझ में आ रहा है तो, ठीक है। ये मैंने आपको मूल मात्रक बता दिए कि मूल राशियाँ क्या होती है और मूल मात्रक क्या होते हैं। अब आप ध्यान दीजिएगा, आप नोट कर लीजिए। फर्स्ट जो मैंने आपको बताया लंबाई, लंबाई का जो मूल मात्रक है क्या है, मीटर, ठीक है। इसे हम किससे प्रदर्शित करते हैं, एम से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। दूसरा मैंने आपको बताया था मूल राशि द्रव्यमान, द्रव्यमान को जो मूल मात्रक है वो क्या है आपका किलोग्राम, यानी कि किग्रा। इसे हम व्यक्त करते हैं केजी में, ठीक है। इसको आप नोट डाउन करते हुए चलिए। थर्ड मैंने आपको बताया मूल राशि समय, समय को किस आ, मात्रक क्या है इसका मूल मात्रक, तो वो आपका सेकेंड है। क्या है दोस्त, सेकेंड है। इसे हम एस से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका थर्ड मैंने बताया था मूल, जो फोर्थ आपका मूल राशि बताया था वो आपका विद्युत धारा। क्या बताया था दोस्त, विद्युत धारा। इसका जो मूल मात्रक है वो क्या है, एम्पियर। क्या है दोस्त, एम्पियर। इसको ए से प्रदर्शित करते हैं। किससे दोस्त, ए से प्रदर्शित करते हैं। विद्युत धारा जो आपका फोर्थ यहाँ पे मूल राशि है विद्युत धारा, इसे हम ए से प्रदर्शित करते हैं। इसका मूल मात्रक एम्पियर है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं, अगला जो आपका मूल राशि था वो क्या था, ताप, ठीक है। ताप को किससे प्रदर्शित, मूल मात्रक क्या है ताप का, वो आपका केल्विन है। क्या है दोस्त, केल्विन है। इसको किससे प्रदर्शित करते हैं, तो इसको आपको के से प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट है आपका ज्योति तीव्रता, ठीक है, इसको जिसका जो मात्रक है वो आपका कैंडिला है, ठीक है, इसका जो मूल मात्रक है कैंडिला है, इसको सी डी से प्रदर्शित करते हैं। और अगला आपका लास्ट जो मूल राशि था पदार्थ की मात्रा, इसे हम मोल, ठीक है, मोल, इसका जो मूल मात्रक है मोल है, और इसे हम एम ओ एल यानी कि मोल से प्रदर्शित करते हैं। तो ये रही दोस्त आपका मूल राशियां और उसके मूल मात्रक और उससे प्रदर्शित होने वाली, जिससे कि आपको लेटर से प्रदर्शित करते हैं। ये अब मैंने आपको सारी चीजें यहाँ पे बता दी, ठीक है। ये मैंने आपको क्या बताया, ये आपका फर्स्ट मैंने अभी आपका कंप्लीट कराया जो कि फंडामेंटल क्वांटिटीज। अब हम बात करते हैं पूरक राशियां की, सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज की, ठीक है। तो सेकंड है आपका यहाँ पे पूरक राशि, ये आपका है पूरक राशि सेकंड है। पूरक राशि में क्या है कि वे राशियां जिनके मात्रक तो होते हैं परंतु विमा नहीं होती, वे क्या हैं, वे आपकी पूरक राशियां कहलाती हैं, ठीक है। पूरक राशियां होती कौन-कौन सी हैं, जैसे दो, यहाँ पे पहला कौन सा, तलीय, तलीय कोण, ये आपकी क्या है, पूरक राशियां हैं। और दूसरा आपका क्या है, घन कोण, घन कोण, ये आपकी दो क्या है, ये आपकी पूरक राशियां हैं। इनके क्या है, मात्रक होते हैं परंतु इनकी जो विमा नहीं होती है, ठीक है। अगर इसके मात्रक की बात करें तो इसका मात्रक रेडियन और स्टेरेडियन, तलीय कोण का मात्रक रेडियन और घन कोण का मात्रक स्टेरेडियन, ठीक है। तो इसका मात्रक जो हो जाएगा वो आपका रेडियन हो जाएगा और स्टेरेडियन, स्टे, ठीक है, रेडियन और स्टेरेडियन, ठीक है, इसका मात्रक हो गया तलीय कोण और घन कोण का मात्रक। अब हम लास्ट दोस्त बात करते हैं यहाँ पे व्युत्पन्न राशि तथा मात्रक, यानी कि डेरिवेट क्वांटिटीज एंड यूनिट की बात करते हैं। थर्ड जो आपका यहाँ पे है व्युत्पन्न राशि, व्युत्पन्न राशि की दोस्त यहाँ पे हम बात करते हैं। इससे रिलेटेड पहले आप डिफिनीशन यहाँ पे सुन लीजिए। डिफिनीशन है आपका, वे राशियां जो मूल राशि की सहायता से प्राप्त होती हैं वे हमारी व्युत्पन्न राशि कहलाती हैं। अब मूल राशियां मैंने आपको बताया था क्या होती हैं, मूल राशियों के बारे में आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं। और जो आपकी व्युत्पन्न राशियां होती हैं वे आपका मूल राशि की सहायता से प्राप्त होती हैं। ठीक है, व्युत्पन्न राशि को व्यक्त करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले मात्रक को क्या कहते हैं हम, व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे दोस्तों अगर बात करें, सबसे पहले आप व्युत्पन्न राशि के एग्जाम्पल बात करें कि व्युत्पन्न राशि होती कौन-कौन सी है, तो यहाँ पे जो आपका क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल ये आपका व्युत्पन्न राशि है। आयतन, दाब, चाल, ये सारी जितनी चीजें मैं आपको बता रहा हूं ये आपकी क्या है, व्युत्पन्न राशि है। अब व्युत्पन्न राशि के बाद आता है आपका व्युत्पन्न मात्रक। तो व्युत्पन्न मात्रक क्या होता है, व्युत्पन्न राशियों को व्यक्त करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले मात्रक को हम क्या कहते हैं, व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं। अगर दोस्त यहाँ पे एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल यहाँ पे क्षेत्रफल का मात्रक मैंने आपको क्या बताया अभी, मीटर स्क्वायर, जो कि मूल मात्रक से प्राप्त किया गया है। मूल मात्रक क्या है, जो कि लंबाई, यहाँ पे मूल राशि क्या थी, वो आपकी लंबाई थी, और लंबाई का जो मूल मात्रक था वो क्या था आपका, मीटर। तो यहाँ पे आप देखेंगे एग्जाम्पल जो मैंने आपको अभी बताया, क्षेत्रफल, क्षेत्रफल क्या है, ये आपका व्युत्पन्न राशि है, और ये कहाँ से प्राप्त हुआ है, कहाँ से प्राप्त हुआ है, मूल राशि। ठीक है, मूल राशि की सहायता से प्राप्त हुआ है, कहाँ से, लंबाई से। लंबाई का मात्रक क्या है, ये आपका मूल मात्रक क्या है यहाँ पे, मीटर, यहाँ से आपका प्राप्त हुआ है, वही आपका क्या कहलाता है, व्युत्पन्न राशि कहलाती है। आशा करते हैं दोस्त व्युत्पन्न राशि आपको अच्छी तरीके से यहाँ पे क्लियर हो गया है। तो आज का जो टॉपिक था मापन, मेजरमेंट से रिलेटेड, मेजरमेंट और जो आपकी राशियां थी, तीनों राशियां फंडामेंटल क्वांटिटीज, सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज और डेरिवेट क्वांटिटीज। ठीक है, इसके बाद जो आपकी क्लासेस हैं very important system of units, यानी कि मात्रकों की पद्धति, उसमें आपकी चार पद्धति यूज होती हैं। कौन-कौन सी होती हैं ये मैं आपको नेक्स्ट क्लासेस में बताऊंगा। यहाँ पे थोड़ी सी आप जान लीजिए, नेक्स्ट आपकी जो क्लासेस जो होने वाली है वो है आपका सिस्टम ऑफ यूनिट्स। क्या है दोस्त, सिस्टम ऑफ यूनिट्स। ठीक है, सिस्टम ऑफ यूनिट्स यानी कि मात्रकों की पद्धति। ठीक है, मात्रकों की पद्धति कौन सी है, फोर टाइप है। कौन कौन सी है, फर्स्ट है आपका सीजीएस पद्धति, ठीक है, सेकंड है आपका एमकेएस, थर्ड है आपका एफपीएस और फोर्थ है आपका एसआई पद्धति। ठीक है, पहला है सीजीएस पद्धति, दूसरा है एमकेएस पद्धति, तीसरा है एफपीएस पद्धति और चौथा है एसआई पद्धति। इसके बारे में दोस्त हम आपको कल डिटेल से बताएंगे, नेक्स्ट क्लासेस में बहुत ही अच्छी तरीके से क्लियर कराएंगे। अभी दोस्त आपका थ्योरी क्लासेस चल रहा है, इसके बाद जब भी स्टार्ट होगा थ्योरी क्लासेस के बाद आपको मैंने बता रखा है वन लाइनर क्वेश्चन चलेंगे। वन लाइनर क्वेश्चन के बाद ही आपका एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन कराएंगे, फिर आपको वे क्वेश्चन कराएंगे जो कि एंट्रेंस एग्जामिनेशन में लगातार आपको पूछे गए हैं बार बार। ठीक है, यानी कि model paper के साथ ही आपको सारी चीज़ें का यहाँ पे सॉल्यूशन बताएंगे, ताकि दोस्त आपका हर लेसन बाय लेसन आपका डाउट क्लियर होता जाए। और जितनी चीज़ें मैं बता रहा हूँ सभी चीज़ें आप लोग नोट डाउन जरूर करिएगा, ताकि दोस्त बाद में आवश्यकता पड़ने पर आप दोबारा से आप इसको रिवीजन इसका आप आसानी से कर सकें। तो आज की क्लासेस में दोस्त बस इतना ही। मिलेंगे दोस्त हम मापन के मेजरमेंट यानी कि Physics के अगले क्लास में मापन से रिलेटेड जो भी आपकी यहाँ पे सिस्टम ऑफ यूनिट्स मैंने आपको आज बताया, इसके फुल डिटेल्स के बारे में दोस्त नेक्स्ट क्लासेस में यहाँ पे जानेंगे और बहुत ही अच्छी तरीके से इसको कंप्लीट कराएंगे। लगभग दोस्त 3 से 4 क्लासेस में आपकी सारी थ्योरी यानी कि मापन मेजरमेंट की जो थ्योरी है वे आपकी कंप्लीट हो जाएंगी और 3 क्लासेस में आपका मापन से रिलेटेड जितने क्वेश्चन हैं वो भी आपको क्लियर करा दिए जाएंगे। जल्दी दोस्त आपकी जो क्लासेस हैं वो प्रत्येक दिन यानी कि डेली आपका शेड्यूल मिल जाएगा आपको। डेली आपको 2 क्लासेस, जैसा कि मैंने आपको बता रखा है, डेली आपको 2 क्लासेस मिलेंगे, या तो Physics केमिस्ट्री के मिलेंगे, या तो Physics बायोलॉजी के मिलेंगे, या तो आपको केमिस्ट्री बायोलॉजी का मिलेगा। ठीक है, 2 क्लासेस कोई भी आपको मिल सकता है। बायोलॉजी की भी क्लास दोस्त आपकी जल्द ही यहाँ पे स्टार्ट कर दी जाएगी। लगभग आपको सभी क्लासेस जल्द ही स्टार्ट हो जाएगी Physics केमिस्ट्री बायो के। तो जो भी हमारे फार्मेसी के स्टूडेंट हैं 2021 में तैयारी करना चाहते हैं वे एक बार कमेंट करके आप हम लोग ज़रूर बताइएगा और वीडियो को दोस्त अपने ग्रुप में शेयर करिएगा ताकि इन्फॉर्मेशन और भी स्टूडेंट के पास पहुँच सके। Thank you.